Hello friends, myself doctor Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे एक बड़ी ही कॉमन सवाल जो पेशेंट्स का होता है, who need the rhinoplasty. Patient पूछता है, सर क्या मुझे राइनोप्लास्टी सर्जरी की ज़रूरत है? पर दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोज़ की जानकारी आपको मिलती रहे। दोस्तों, जैसा एक कॉमन पेशेंट्स का क्वेश्चन होता है, सर क्या मुझे राइनोप्लास्टी सर्जरी की ज़रूरत है, क्या मुझे नोज सर्जरी की ज़रूरत है? दोस्तों, ये एक ऐसा सवाल है जिसमें हम कैसे डिसाइड करें। सबसे पहले इसमें क्या है, एक इंडिविजुअल बेसिकली पेशेंट्स की जो है वो विश है कि क्या मुझे राइनोप्लास्टी की ज़रूरत है। इसमें डिपेंड करता है कि आपका जो नोज़ है, जो गॉड ने जो बनाया है, नोज़ के दो फंक्शन गॉड ने बनाए हैं। पहला जस्ट टू प्रोवाइड ब्रीदिंग, यानी अपने को अच्छे से सांस आना है, और दूसरा जस्ट टू प्रोवाइड ब्यूटी, यानी अपने चेहरे की सुंदरता। इन दोनों फंक्शन में कहीं अगर कॉम्प्रोमाइज़ है तो आपको नोज़ सर्जरी की ज़रूरत है। अगर आपका जो नोज़ है उसमें कोई आपको ऐसी विकृति है कि जैसे आपका नोज़ जो है वो कॉस्मेटिक जो है वो प्रॉब्लम है, यानी नोज़ पे आपको बम्प है, नोज़ ऊपर से बीच में से ऊपर उठा हुआ है, उस पर कोई बम्प है, या आपका नोज़ जो है वो अपने चेहरे के हिसाब से नहीं है, वो चौड़ा है या ब्रॉड है, या जैसे आपका जो है वो आपका नोज़ है वो जो है एक स्ट्रेट लाइन में नहीं हो कि लाइक डेविएटेड है, वो टिल्टेड है, वो ट्विस्टेड है, या जैसे आपका जो टिप का जो है आगे का जो नोज़ का जो पोर्शन जो टिप है वो बिल्कुल ड्रोपी है, बैठा हुआ है, या जो है वो टिप के पास में कोई और एबनॉर्मलिटी है जो आपको लगता है कि एक नॉर्मल आदमी में, में नहीं होती। सो रिगार्डिंग द अपीयरेंस आपको कोई प्रॉब्लम है तो आपको राइनोप्लास्टी की ज़रूरत है, या बहुत बार जो अपने नोज़ का जो आंतरिक संरचना है, जो इंटरनल फ्रेमवर्क और जो स्ट्रक्चर है वो डेविएटेड है, यानी टेढ़ा मेढ़ा है। एक्चुअली में दोस्तों, नोज़ के बीच में एक पतली बोन होती है जो नोज़ को दो इक्वल सिमेट्रिकल पार्ट में डिवाइड करती है, और गॉड ने एक सिस्टम बनाया है कि उसमें दोनों तरफ से हमारे को इक्वल बराबर सांस आना चाहिए, ब्रीदिंग आना चाहिए, क्योंकि नाक के जो पास में यहाँ पे जो गाल की चीक की जो बोन है उसमें साइनस, उसमें खाली स्पेस होती है, that we call the sinus system. So nose से जो अपन ब्रीदिंग करते हैं वो पूरी साइनस में जाके उसका फिल्ट्रेशन और प्यूरिफिकेशन होता है। सो, दोस्तों, अगर नोज़ के अंदर का जो नाक के बीच की जो हड्डी है वो डेविएशन है और पूरा का पूरा नोज़ का जो अंदर का इनर फ्रेमवर्क है उसमें डेविएशन है, टेढ़ा मेढ़ा है, कोई ट्रॉमा आपको है, तो उसके कारण आपको दोनों अगर प्रॉब्लम है रिगार्डिंग अपीयरेंस यानी नाक का जो लुक है वो नॉर्मल नहीं है, या रिगार्डिंग जो आपकी ब्रीदिंग है वो आपको लग रहा है कि मेरे को एक नोज़ से आती है दूसरे से नहीं आती है, या नोज़ के अंदर आपको बार-बार जो है कोई ब्लीडिंग है या कोई बार-बार जो है खून आता है, तो ये सब ऐसे फैक्टर हैं जो डिसाइड करते हैं कि आपको राइनोप्लास्टी और नोज सर्जरी की ज़रूरत है। अब उसमें भी दो चीज़ें हैं, अगर आपको रिगार्डिंग द अपीयरेंस भी आपको प्रॉब्लम है तो उसमें आपको राइनोप्लास्टी सर्जरी की ज़रूरत है। आपको नाक का जो है वो लुक है वो बिल्कुल फर्स्ट क्लास है, जैसे सबका नोज है, आप 100% सेटिस्फाई हैं, तो आपको राइनोप्लास्टी सर्जरी की ज़रूरत ना हो कि आपको सेप्टोप्लास्टी सर्जरी की ज़रूरत है, जिसमें नाक के अंदर का जो सेप्टम है उसको करेक्ट करना है, जिससे हमारा जो फंक्शनल एस्पेक्ट है नोज का, जिससे अच्छे से ब्रीदिंग आए, बस उसमें आपको राइनोप्लास्टी सर्जरी की ज़रूरत नहीं है, एंडोस्कोपिक सेप्टोप्लास्टी सर्जरी की ज़रूरत है। सो दोस्तों, I hope this information is useful for you कि किसको राइनोप्लास्टी सर्जरी की ज़रूरत है। So you can share this information to your family, friends, and if you want to more information about this you can comment on the YouTube channel, जिससे आपको अनेक, अ, जो है, अन-, अ, अ, नए जो वीडियोज़ उसकी जानकारी मिलती रहे और अपने कमेंट का जो है वो रिप्लाई भी मिलता रहे। Thank you.